हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा मोशन स्केलिंग विद इमेज कि कैसे हम इमेज के साथ में स्केलिंग करते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले ये एक हमने इमेज इंपोर्ट की हुई है, ये देखिए, ये एक इमेज हमने इंपोर्ट कर लिया है। इंपोर्ट करने के बाद जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए, तो अपने आप आपका इफेक्ट पैनल शो करने लगेगा। इफेक्ट पैनल जब आपका शो करने लगता है तो कई बार ऐसा होता है कि यहाँ से सोर्स मॉनिटर होता है तो शो नहीं करता, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा इस पॉइंट पे जाके इफेक्ट में। यहाँ पे जब आप इस पे इमेज पे भी क्लिक करेंगे तो ये आपके ऑटोमेटिक की फ्रेम और पोजीशन स्केलिंग वगैरह आपका शो करने लगेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे कि आप इस इमेज को जूम करना चाहते हैं, इस वाली इमेज को आप जूम करना चाहते हैं या जूम आउट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक जो टॉगल एनिमेशन का साइन दिया हुआ है, यहाँ पे जाके आपको सिर्फ क्लिक करना पड़ेगा इस टाइप से। जब आप इस टाइप से क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका एक साइन आ जाएगा। इसके starting में जाइए और यहाँ पे जाने के बाद आप इसकी पोजीशन हंड्रेड है, इसको इस टाइप से जूम कर दीजिए। जब आप जूम करेंगे, ये देखिए, ये इस टाइप से आपकी पोजीशन आ जाएगी। जितना जूम करना चाहे जूम कर सकते हैं। ये देखिए, आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे जाने के बाद इसको और आगे बढ़ा सकते हैं इस टाइप से, एंकर पॉइंट को इसके, ये देखिए इस टाइप से। इस टाइप से हम की फ्रेमिंग दे सकते हैं। आप चाहें तो बीच में भी इसमें की फ्रेमिंग दे सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे जाके इस पॉइंट पे इनको अगर आप डिलीट करना चाहते हैं इन पॉइंट को, इस वाले पॉइंटों को, तो यहाँ पे नॉर्मली सेलेक्ट कीजिए और डिलीट का ऑप्शन क्लिक कर दीजिए, तो ये जो आपके की फ्रेम्स हैं ये यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा इमेज विद स्केलिंग का यूज कि कैसे हम की फ्रेम के द्वारा स्केलिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ें। Please keep watching my tutorial on the YouTube channel.